Hi friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, आज का दिन काफ़ी शानदार रहा होगा। आज की डेट थी 11 सितंबर। आप देख सकते हो मॉर्निंग पे सुबह मार्केट गैप अप ओपन हुआ। कितना बड़ा गैप ओपन आप देख सकते हो। फिर हम लोगों ने जो डिस्कशन किया था कि अगर मार्केट देखो यहाँ अगर साइडवेज ओपन होता और फिर कंटिन्यू ऊपर जाता तो ये रेजिस्टेंस ऑब्वियसली रेजिस्टेंस बन के काम करता, फिर मार्केट को वन वे इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करना काफ़ी मुश्किल होने वाला था। बट एग्जैक्टली मार्केट ने क्या किया, पहले ही ओपनिंग जो हुई वो गैप अप ओपन हुई ऑलमोस्ट 70 टू 75 पॉइंट्स की। गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट इस जगह पे सस्टेन होने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। ऑब्वियसली रेजिस्टेंस है तो एक दो रेड कैंडल बनती है तो वो बनी as usual. Even if you convert this particular chart on the 5 minute तो आप लोगों को क्लियरली दिखाई देगा कि 5 मिनट के ऊपर यहाँ पे एक हैमर कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। उसके बाद में ये कभी भी लो ब्रेक नहीं हुआ। देखो मैंने आपको कल दो चीजें बताई थी। अगर मार्केट में आपको rejection from the down side आता है, आपको क्लियरली देखने को मिलेगा कि मार्केट का जो लो है वो एग्जैक्टली जो कल का रेजिस्टेंस है उस रेजिस्टेंस के आसपास लगाया और यहां से मार्केट को बाय किया गया, फिर ऊपर जाके हैमर कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। जैसे ही हैमर कैंडल का फॉर्मेशन हुआ फिर मार्केट कंटिन्यू सस्टेन हुआ, फिर आप देख सकते हो कंटिन्यू वन डायरेक्शन में ऊपर जाते गया। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो हम लोगों ने कल एनालिसिस किया था जिससे ओपन इंटरेस्ट हम लोगों को क्लियरली दिखाई दे रहा था कि मार्केट बुलिश है, लेकिन कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट लेवल मार्केट में आ रही थी जो ऑल टाइम हाई था। उस वजह से हम लोगों को शायद ये लग रहा था कि मार्केट ऊपर की तरफ तो जाएगा लेकिन लिमिटेड अपसाइड हो सकता है, मतलब बहुत बड़ी क्विक मूवमेंट नहीं आएगी। और आप देख सकते हो ऑलमोस्ट अराउंड फ्रॉम 10 AM तो ऑलमोस्ट 2 बजे तक मार्केट में कुछ खास नहीं हुआ। मूवमेंट तो स्लाइटली अपसाइड होते गए, लेकिन वो 30-40 पॉइंट की रेंज थी, 30 पॉइंट्स की, उसी के बीच में मार्केट रहा और फिर फाइनली 2 के बाद फिर एक बड़ी मूवमेंट हम लोगों को देखने को मिली। तो ऐसे केस में ऑप्शन बायर को बहुत ज़्यादा फायदा होता नहीं है क्योंकि मार्केट साइडवेज टाइप है, हल्का सा ऊपर जा रहा है लेकिन प्रीमियम नहीं बढ़ रहे थे बिल्कुल ही। But at the same time आपको यहाँ पे एक कैंडल का फॉर्मेशन मिलेगा जो अराउंड 11 AM हुआ, जहां से अगेन मैंने आप लोगों को कल जो डिस्कशन किया था जो यहाँ पे 5 मिनट के ऊपर फॉर्मेशन हुआ, वैसे ही यहाँ पे from the rejection from the down side आप लोगों को देखने को मिला। और इस बेसिस पे आप एक ऑप्शन को सेल कर सकते हो, पुट ऑप्शन को, और आपको बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट मिल सकता है। वो चीज़ मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। देखो जनरली मुझे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि ऑप्शन सेलिंग किस तरीके से करनी चाहिए। देखो दो टाइप की ऑप्शन सेलिंग होती है। एक तो आप बेसिकली स्ट्रैडल या स्ट्रैंगल बना लो जिसमें नॉन डायरेक्शनल ऑप्शन सेलिंग होती है, जिसको बेसिकली थीटा सेलर्स भी कहते हैं, या फिर दूसरी काइंड ऑफ ऑप्शन सेलिंग होती है वो डायरेक्शनल ऑप्शन सेलिंग होती है। अब डायरेक्शनल ऑप्शन सेलिंग के लिए सेटअप जरूरी है, डायरेक्शन को फाइंड आउट करना बहुत जरूरी है। जैसे देखो यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया था और इस रेंज में कहीं ना कहीं आप देख सकते हो मार्केट इस रेंज में ऊपर में एक रेंज बना के बैठा था 942 और नीचे एक रेंज बना के बैठा था 922।
इस एरिया में अगर आप चेक करोगे ये मार्केट की एक रेंज बनी हुई थी, राइट। अब इस रेंज में कहीं ना कहीं मार्केट ने नीचे आके ऊपर जाने की कोशिश की, तो अराउंड एल ए एम हम लोगों को एक एंट्री यहाँ पे बन सकती थी, या फिर नेक्स्ट कैंडल में चलते हुए कैंडल में भी हम लोग एंट्री ले सकते थे। अगर हम लोग कोई ऑप्शन बेचना चाहते हो तो आप क्लियरली देख सकते हो, मैंने यहाँ पे जो ऑप्शन निकाला हुआ है 19,900 का पी है। अगर आप 3 मिनट पे अगर आप चेक करते हो स्कैल्प की एंट्री देखना चाहते हो तो वो भी एक बहुत अच्छी एंट्री आपको 65 66 में मिल रही थी। But even on the 15 minutes time frame भी आप यूज करते हो, जो जनरली मेरा फेवरेट टाइम फ्रेम है, क्योंकि ऐसे सेटअप पे अगर 15 मिनट टाइम फ्रेम आप यूज करते हो तो आपके एसएल जाने के चांसेस काफी कम होते हैं। आप देख सकते हो this is the candle of the 11 AM। Exactly आप इस लो के नीचे आसपास अराउंड 62 या 61 के आसपास हमारी एंट्री हो सकती थी। एंड जो आपका मैक्स एसएल था वो अराउंड 70 के आसपास था। Even you can set your SL at this particular price. ये जो 2-3 कैंडल है इसके आसपास भी आप 67 के आसपास भी रख सकते थे। उसके बाद में आप देखो कंटिन्यू मार्केट नीचे की तरफ आया, फिर साइडवेज भी गया ना, तो कभी भी इस लेवल को टच नहीं किया। तो जहां पे आप लोगों ने बाइंग की हुई है, मार्केट देखो हल्का सा नीचे है, फिर यहाँ पे साइडवेज होते हुए ऊपर जाने की कोशिश की, लेकिन कभी भी जहां पे आपने सेल की एंट्री बनाई हुई है इस एंट्री के आसपास भी मार्केट नहीं आया, तो एसएल तो छोड़ ही दो, ठीक है। तो basically this the power of option selling. नीचे आया, फिर हल्का सा ऊपर गया, फिर नीचे आया। जो बेसिक स्ट्रक्चर है मार्केट का आप देख सकते हो, और अराउंड क्लोजिंग जो हुई है ना वो 39 के आसपास हुई है। तो you can consider whatever the SL, ये आपकी रिस्क होगी एंड आपका रिवार्ड देखो। ऑब्वियसली जिसने होल्ड किया और ऑप्शन सेलिंग में आपकी होल्डिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, कल भी हम लोगों ने एक्सप्लेन किया, तो you can easily understand what kind of risk reward here that is possible. तो ये हमेशा मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ऐसे मार्केट में ऑप्शन सेलिंग ज़्यादा बेटर होता है। ऑब्वियसली पहले ही कैंडल में अगर बेचते तो काफ़ी आपको 85 पे बेच सकते थे, but this is not recommended always कि आपका जब तक कंफर्मेशन ना हो सेलिंग नहीं करनी चाहिए। अगेन मैंने 19,900 की पुट का एग्जांपल लिया, you can consider the 19,800 put also. यहाँ पे आपका 6-7 पॉइंट का जो एसएल यहाँ पे बन रहा है वो भी नहीं बनेगा, उससे भी छोटा एसएल बनेगा। So you can trade with the 4 to 5 point SL, obviously that depends upon the market condition. अब यहाँ पे वो कंडीशन बनी तो ऐसे कैंडल को मैं जनरली प्रीफर करता हूँ, और ये चीज़ें प्राइस एक्शन से ही बनती है और काफ़ी इफेक्टिव भी होती है। अब हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। जिस तरीके से कल हमने डिस्कस किया था कि 19,851 के लेवल के ऊपर अगर सस्टेन होता है मार्केट तो मार्केट ऊपर जा सकता है, लेकिन यहाँ कहीं ओपन होगा तो एक इंडेसिसिव कैंडल का फॉर्मेशन हो सकता है। मार्केट ने किया सीधा सीधा गैप अप ओपनिंग, और गैप अप ओपनिंग के बाद जैसे हम लोगों ने कल कहा था कि अगर गैप अप करके चला जाता है तो फिर तो अलग बात है, तो exactly same thing happen today. Market gap up open हुआ और कंटिन्यू ऊपर के डायरेक्शन में गया और नया ऑल टाइम हाई मार्केट का लग गया। बैंक निफ्टी में देखते हैं तो बैंक निफ्टी में आप देख सकते हो कल भी हम लोगों ने इस लेवल को डिस्कशन किया था, 45,388 को अगर मार्केट ब्रेक करता है तो आप देखो 388 को ब्रेक करता है तो आपको जरूर 45,657 ये लेवल देखने को मिलेगी। थोड़ा एक दो पॉइंट से यहाँ पे बच चुका है, लेकिन ठीक है, ऑलमोस्ट उस हाई के आसपास मार्केट गया हुआ है।
बैंक निफ्टी में आप देखोगे ना अभी भी स्पेस बचा हुआ है। निफ्टी ने तो ऑल टाइम हाई क्रॉस कर दिया है, आज का नया ऑल टाइम हाई लगा, पहले दो महीने पहले हाई लगाया था और दो महीने लगे, एक पूरा राउंड पैटर्न बना हुआ है। अब फिर से मार्केट ऊपर की तरफ आ चुका है। बैंक निफ्टी में अभी भी हम लोगों को 300 से 500 पॉइंट का स्कोप ऊपर के डायरेक्शन में दिखाई देता है, अगर निफ्टी भी पॉजिटिव रहता है तो, ठीक है। अब निफ्टी में आगे क्या हो सकता है, that is the main question, ठीक है, कि और ऊपर जाएगा या नीचे आएगा। देखो अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोगों को समझना है, नीचे के लेवल से अगर बॉटम से देखते हैं तो 19,250 से अगर हम लोग कंसिडर करते हैं तो ऑलमोस्ट 20,000, तो 700 750 पॉइंट की रे, रे मतलब मार्केट ने रैली कर दी one way. At the same time अगर ग्लोबल सिनारियो को देखते हैं तो आप देखो क्रूड ऑयल है 1991 के आसपास है, एंड जो रुपीज़ है वो कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट लो के आसपास ट्रेड कर रहा है, डॉलर इंडेक्स टॉप पे है। तो जनरली आप देखो ये कंडीशंस क्या होती है ना, जब डॉलर स्ट्रांग होता है, रुपीज़ वीक होता है, तो ऐसे समय पे क्या होता है ना, मार्केट नया ऑल टाइम हाई लगा के सस्टेन होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। But in this particular scenario we have seen that कि मार्केट कंटिन्यू अपसाइड रैली कर रहा है, तो इसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि मार्केट यहाँ सस्टेन होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो वो एक थोड़ा देखने लायक चीज़ है, क्योंकि ये सारे पैरामीटर्स है वो कहीं ना कहीं मार्केट को इम्पैक्ट करते ही है, तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को देखनी चाहिए। इंट्राडे प्रोस्पेक्टिव देखें तो ऑब्वियसली मैंने आप लोगों को निफ्टी तो बता दिया किस तरीके से रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ और काफ़ी अच्छी मूवमेंट आप लोगों को इस जगह पे मिली होगी, ठीक है। ऑलमोस्ट 60-70 पॉइंट तो यहाँ से ऊपर के लेवल से चले गए। इवन ये ट्रेंड लाइन जो मिली इसका भी ब्रेकआउट हुआ, वहाँ से भी एक अच्छी मूवमेंट एक ऑप्शन बायर के लिए आप लोगों को मिली होगी। अगर हम लोग बैंक निफ्टी की बात करते हैं, बैंक निफ्टी में बहुत शानदार ट्रेड था, ठीक है। आप देखो यहाँ से मार्केट ओपन हुआ, इसी लेवल पे सपोर्ट लिया, ऊपर गया, फिर रिटेस्ट करने आया, फिर कंटिन्यू रैली हुआ, रेजिस्टेंस के आसपास चला गया। इवन फिर निफ्टी देखते हैं तो एग्जैक्टली इस लेवल को टच हुआ, आप देख लो लो कहाँ पे, लो से अगेन रेजिस्टेंस तक। इवन जो स्टॉक्स मैंने आप लोगों को रिकमेंड किए थे वो भी हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने आपको बीआर लॉजिस्टिक बताया था, ठीक है। ये देखो ऐसे मूवमेंट कैप्चर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, एज अ ट्रेडर मुझे ये सारी चीजें समझ में आती है। देखो ये धीरे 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 यहाँ पे ट्रेड कर रहा था, ऑब्वियसली एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन भी होगा, इसका ब्रेकआउट हुआ और देखो लेकिन हम लोगों को मौका ही नहीं मिला, कंटिन्यू ऊपर के डायरेक्शन में गया। तो ये ट्रेड आपको मिला और आपने प्रॉफिट किया, ठीक है। यहाँ पे ये जो एरिया इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हम लोग कोई व्यू ही नहीं बना सकते कि मार्केट ऊपर जाएगा नीचे आएगा। यहाँ पे कहीं भी, भी आपको सपोर्ट का एंगल नहीं दिखेगा। इवन आप इस ट्रायंगल को कंसिडर करोगे, ठीक है, तो इतनी बड़ी कैंडल अगर बनती है तो आप कहाँ ट्रेड करोगे? As a trader this is not possible to capture, ठीक है। अगर लकीली आप ले लेते हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुझे बताइए ये पॉसिबल नहीं होता हमेशा। But even if you check, ये पहला स्टॉक था जो मैंने रिकमेंड किया था, बट यू कैन चेक किस तरीके से लेवल पे काम किया। अदानी एंटरप्राइजेस जो मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया था, देखो पहले वोलेटाइल कैंडल बनी, धीरे धीरे मार्केट ने यहाँ पे हैमर कैंडल बनाया, सपोर्ट बनाने की कोशिश की। इस केस में आप देख सकते हो अच्छी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी, ये पूरा जो रेक्टेंगल इसका ब्रेकआउट भी हो गया, ऑलमोस्ट 7 से 8 पॉइंट की आपकी रिस्क थी और यहाँ से मूवमेंट देखोगे तो ऑलमोस्ट 64 पॉइंट की मूवमेंट अप डायरेक्शन में आप लोगों को देखने को मिलेगी, which is around 2.5% of the stock value. Next stock का मैंने आपको दिया था पीवीआर आइनॉक्स, इसको भी चेक कर लेते हैं।
देखो पीवीआर आइनॉक्स ये जो स्टॉक्स है ना, ये किस तरीके से लेवल पे काम करते हैं वो देख लेना। जो स्टॉक्स मैं रिकमेंड करता हूँ, पहले 15 मिनट यहाँ ओपन हुआ, ऑब्वियसली कोई ट्रेड नहीं कर सकता है। नेक्स्ट 15 मिनट की कैंडल यहाँ पे नीचे ब्रेकडाउन कर दिया। अब यहाँ पे आप ट्रेड करोगे तो हो सकता है, ठीक है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, देखो अगर आपने यहाँ पे ट्रेड किया, आपको छोटा मोटा प्रॉफिट दिखा, आपने एसएल इस केस में हाई पे लगाया, तो ये जो थर्ड कैंडल है ना, ये वाली कैंडल, इसने एसएल जरूर लिया होगा, हो सकता है। तो मैं ये नहीं कहता कि एसएल नहीं जाएगा, नहीं देना चाहिए, बट अगर ये चलती हुई रनिंग कैंडल है तो आपको बुलिश दिखाई देगी। हो सकता है कि मैक्सिमम एक बंदा कहाँ पे एसएल लगाएगा, इस हाई के ऊपर या फिर इस लेवल के ऊपर, इस कैंडल के ऊपर। लेकिन देखो ये कभी क्लोज नहीं कर पाया, ठीक है, क्लोज नहीं कर पाया, नीचे आया। अगर आपका यहाँ पे एसएल गया होगा तो कितने पॉइंट का गया होगा आप चेक कर सकते हो। यहाँ से ऑलमोस्ट आपका एसएल गया होगा 8 से 9 पॉइंट का, ठीक है। एसएल गया तो ठीक है, दैट्स फाइन. आपको यहाँ पे फिर शूटिंग स्टार का फॉर्मेशन हुआ, इस लो के नीचे आपने एंट्री बनाया, वन में मूवमेंट आपको 15 पॉइंट्स की मिली। अब यहाँ पे देखो नीचे आने के बाद ये कभी भी ऊपर नहीं आया इस लेवल पे, कंटिन्यू और एक रेड कैंडल बन गई। अब आपको क्या करना है, सिंपली जैसे ही ये कैंडल बन गई आपके एसएल इस हाई के आसपास लगा दो, ठीक है। नेक्स्ट कैंडल बनी इस हाई के आसपास लगा दो। फिर जिस तरीके से मार्केट रैली कर रहा है ना, उस तरीके से हम लोग मार्केट को होल्ड कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कितना हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हुआ। तो आप देख सकते हो जहाँ पे क्लोजिंग हुआ ऑलमोस्ट 36 पॉइंट का, ठीक है। लो तक तो हम कंसिडर कर भी नहीं रहे, तो ऑलमोस्ट 30-35 पॉइंट तो आप लोगों को यहाँ से आराम से मिले होंगे। But you can see movement किस प्रकार से यहाँ पे मार्केट में आप लोगों को देखने को मिली। आप देख सकते हो एग्जैक्टली लेवल पे आया, यहाँ पे सपोर्ट बनाया, इस एरिया में आपका एसएल बन रहा था 15 पॉइंट्स का, ऑलमोस्ट थोड़ा बड़ा है क्योंकि स्टॉक वैल्यू भी ऑलमोस्ट 3687 के आसपास है, तो वन वे मूवमेंट आपको 74 पॉइंट्स की यहाँ पे ज़्यादा मिल गई, लेकिन हम लेवल टू लेवल कंसिडर कर रहे हैं। तो basically these are the important level where we can plan our trade, ठीक है। तो वो स्टॉक्स मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, होल्ड के लिए आप देख सकते हो, लेकिन आपको प्राइस एक्शन खुद देखना पड़ेगा कौन सा कहाँ पे बन रहा है। अब देखते हैं फ्रेंड्स आगे क्या हो सकता है, that is again important parameter. देखो यहाँ पे बात करते हैं कि हमें एग्जैक्टली अभी जो निफ्टी हाई पे है, ठीक है, पीसीआर आप देखो 1.42 का है, पीसीआर 1.42 का है, तो थोड़ा सा है ना यहाँ पे बुलिश होना और बुलिश होना, मैं ये नहीं कहता हूँ कि मार्केट ऊपर नहीं जाएगा, but somewhat it is risky कि 1.42 का मतलब टॉप मोस्ट पीसीआर बन रहा है, ऐसे जगह पे बाइंग करके चले जाना थोड़ा सा मुश्किल है। और क्या होता है ना कि अगर मार्केट गैप ओपन करता है 20 30 40 50 पॉइंट से, फिर हम लोग वहां पे बाइंग करेंगे तो that is a problematic situation. तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है, मार्केट बुलिश है और डीप पे आ रहा है और डीप लगा के अगर प्राइस एक्शन बना के दिखा रहा है कि भैया सपोर्ट बना लिया है, तो ऐसे समय पे आपका स्टॉप लॉस छोटा होता है। और ट्रेडिंग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक ही होती है, रिस्क रिवॉर्ड को मेंटेन रखो, अदरवाइज कुछ हो नहीं सकता है। तो रिस्क रिवॉर्ड को छोटा रखने के लिए कैंडल स्टिक का स्टडी बहुत अच्छे से होना चाहिए। अगर मेरा यूट्यूब चैनल देखोगे आप तो मेरा पहला वीडियो कैंडल स्टिक के ऊपर था, आप जाके देखिएगा, ठीक है। अब हम लोग भी नए थे तो कोई देखता भी नहीं था उस समय, आप जाके उस कैंडलस्टिक एनालिसिस का वीडियो चेक करना, you will learn so many things कि कैंडलस्टिक को किस तरीके से देखना चाहिए। बहुत सारे नाम याद रहने की जरूरत नहीं है, किस तरीके से बायर और सेलर्स के बीच में एक वॉर हो रहा है और उससे क्या स्टोरी हम लोगों को पता चल रही है, ये समझना बहुत जरूरी है। पैटर्न भी समझ में आएंगे और प्राइस एक्शन भी समझ में आएंगे, लेकिन सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है कि कैंडलस्टिक को समझना और उसी बेसिस पे हम लोग एंट्री करते हैं ना, तो आपको जैसे मैंने आपको समझाया कल प्राइस एक्शन और आज भी बताया किस तरीके से ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। छोटे मोटे एसएल के साथ हम लोग बहुत अच्छे ट्रेड मिलते हैं, one is to three, one is to five के भी ट्रेड आप लोगों को मिल सकता है। अब ये हो गया। अभी देखते हैं डेटा किस तरीके से बन रहा है। तो सबसे पहले शॉर्ट फॉर्म में डेटा देख लेते हैं। पुट में अच्छी खासी हेवी राइटिंग हुई आज, कोई दिक्कत की बात नहीं। ऑलमोस्ट टू करोड़ नाइन्टी सेवन लाख के आसपास पुट ओआई साइड में ओआई चेंज दिख रहा है। कॉल साइड में वन करोड़ थर्टी सिक्स लाख है। लेकिन कल मैंने आप लोगों को एक चीज़ डिस्कस की थी कि ट्वेंटी थाउजेंड पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, तो आज ओपन इंटरेस्ट को चेक करते हैं। अभी भी आप देखोगे तो ट्वेंटी थाउजेंड पे आज भी ओपन इंटरेस्ट बरकरार है, बल्कि थोड़ा सा बढ़ा भी है, क्योंकि देखो मार्केट है ना एक स्लो मोमेंटम के साथ ऊपर जा रहा था। इवन कॉल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ रहे थे। जिन्होंने आज option buying की होगी सेंटर में, वो लोग कितने परेशान हुए होंगे। जिन्होंने भी किया है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। जिन्होंने एंड तक रुका ना उन लोगों को प्रॉफिट मिल गया, अदरवाइज कॉल के जो प्राइसेस है वो अप्रिशिएट नहीं हो रहे थे because market में वो मूवमेंट नहीं थी। और एट द सेम टाइम आप देखो ट्वेंटी थाउजेंड में लोग निकल भी नहीं रहे थे, जो हम लोगों ने कल डिस्कशन किया था, ठीक है। अब यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। ओआई चेंज की बात करते हैं तो nineteen thousand, we was discussing yesterday कि अगर मार्केट साइडवेज खुला तो नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड पे देखो तो नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड में अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट आप लोगों को दिखाई दिया। कॉल साइड में अनवाइंडिंग हुई, ठीक है। नाइनटीन थाउजेंड एट फिफ्टी में और सबसे ज्यादा हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। कब से स्टार्ट हुआ, कब से शुरुआत हुई, मार्केट ओपन होने के बाद किस तरीके से ये बढ़ती गया, ये सारी चीजें देखने लायक है, सीखने लायक है। टाइम टू टाइम एनालिसिस अगर आप डेटा का करोगे बहुत सारी चीजें क्लियर होगी। अब देखो बहुत अच्छी हेवी राइटिंग नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे आप लोगों को देखने को मिली और उस वजह से मार्केट ऊपर के डायरेक्शन में गया भी, स्लो गया लेकिन गया, ठीक है। ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास आके बैठा हुआ है और ट्वेंटी थाउजेंड पे हम लोग देख ही रहे हैं कि किस तरीके से चीजें यहाँ पे है। तो ओपन इंटरेस्ट सबसे हाईएस्ट है। अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि ऑप्शन चेन क्या कहती है। सिंपल सी चीजें आप देखो, ट्वेंटी थाउजेंड पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है तो एक करोड़ दो लाख पचास हजार के आसपास आप लोगों को दिखाई दे रहा है। उसमें twenty three lakh twenty three thousand के आसपास एडिशन हुई है, ठीक है, कोई निकले नहीं है। और जो नेक्स्ट strike price है ना ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड, इसको समझोगे थोड़ा तो आप देख लोगे ट्वेंटी थाउजेंड हंड्रेड के आसपास, तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी थाउजेंड हंड्रेड एक रेजिस्टेंस बन के यहाँ पे सामने आ रहा है और नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन के आ रहा है, क्योंकि हाईएस्ट ओआई चेंज है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट भी है। वॉल्यूम भी आप चेक करोगे तो अच्छे खासे volume is also playing very important role. तो ये सारी चीजें देखते हैं। तो मोटा मोटा मार्केट की रेंज ये हम लोगों को दिखाई दे रही है एज ऑफ now. लेकिन अगर कल मार्केट फिर से 20,000 के आसपास अभी है, 20,000 से सीधा गैप अप कर देता है 20,050 के ऊपर, 70 के ऊपर, वो सस्टेन हो जाता है, तो फिर कहीं ना कहीं ये जो 20,000 के लोग हैं जिन्होंने कॉल रखा हुआ है, तो उन लोगों को अपनी पोजीशन वाइंड अप करनी पड़ेगी। अब 20,000 के कॉल सेलर्स एक बार निकलना शुरू हो गए, निकल गए, तो फिर कहीं ना कहीं वो 20,100 के आसपास मार्केट जाने की जरूर कोशिश करेगा, फिर 20,000 मार्केट अपना बेस बना लेगा, ठीक है। सारी चीजें लॉजिकल है। अगर मैं यहाँ से प्रेडिक्शन करने जाऊँ तो किस तरीके से ओपनिंग होने वाली है वहां से हम लोगों को देखना पड़ेगा, तो इसलिए पॉइंट टू पॉइंट मैं आप लोगों को चीजें बता रहा हूँ, जो सारी चीजें आप लोगों को हेल्पफुल होगी। तो देखते हैं कि हमारा एनालिसिस क्या कहता है। सिंपल सा अगर हम लोग देखते हैं तो देखो 20,000 के आसपास एग्जैक्ट मार्केट ने क्लोजिंग की हुई है। अगर इस केस में मार्केट सीधा गैप अप ओपन कर देता है, अगर मार्केट गैप अप ओपन करता है तो आपको मैं बता दूं कि ऑलमोस्ट 20,044, ठीक है, ये पहली लेवल आएगी जो रेजिस्टेंस आर वन का काम करेगी, और 20,075 this will be the resistance. ये पूरा रेजिस्टेंस का एरिया रहेगा इंट्राडे का। जब तक मार्केट इसके ऊपर नहीं जाएगा, देखो यहाँ गैप अप ओपन हो गया तो हम लोग बाइंग नहीं कर सकते। मार्केट को यहाँ देखना चाहिए किस तरीके से प्राइस एक्शन बनाता है। सेम आज के डेट में वही चीज हुई, यहाँ ओपन हुआ, नीचे आया, सपोर्ट बनाया, फिर ऊपर की तरफ गया, लेकिन ये डिस्टेंस काफी कम था। बट एज ऑफ now अगर आप चेक करोगे कि अगर मार्केट साइडवेज खुलता है, ठीक है, अपने पास दो कंडीशन है कि मार्केट साइडवेज खुल जाता है, साइडवेज खुल के इस एरिया में सपोर्ट बना लेता है, प्राइस एक्शन बनाता है। जैसे मैंने आप लोग कल पॉइंट बताया कि यहाँ पे हायर लोज बनेंगे या फिर डाउन साइड से रिजेक्शन आएगा, कुछ हैमर टाइप ऑफ कैंडल दिखेगी, ठीक है, बड़ी कैंडल बनेगी। तो ऐसे लो जनरली ब्रेक नहीं होते। देखो मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ ना, जनरली ये 10 में से 7 से 8 बार होती है, 10 में से 10 बार कोई चीज़ नहीं होती है। ऐसा होता तो फिर तो बात ही अलग होती, ठीक है। प्रोबेबिलिटी कितनी ज़्यादा है इन चीज़ों को समझो यार, मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, डिटेल में वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो यहाँ से हायर लोज बनाते जाएंगे तो कहीं ना कहीं 19,985 के ऊपर अगर सपोर्ट बना लेता है मार्केट इस एरिया में तो फिर हम लोग लॉन्ग कर सकते हैं। 20,000 को मार्केट को ब्रेकआउट करने के लिए बहुत ज़्यादा दम नहीं लगेगा। 20,020 तक मार्केट जाएगा, रुकेगा, वेट करेगा थोड़ा सा और ब्रेकआउट कर सकता है, ठीक है। लेकिन मार्केट ने यहाँ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाना चाहिए। अब देखो प्राइस एक्शन के हिसाब से यहाँ सपोर्ट बना लिया, this is the first point. Second point आपको याद रखना है कि ओआई देखना है। ओआई कहाँ देखोगे? अब 19,900 तो आप देख ही चुके हो, अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट है वो बढ़ने लगे, और कहीं ना कहीं 20,000 या 19,950 पे धीरे धीरे एक्टिविटी होती है, ठीक है। 19,950 पे पुट्स पे सेलिंग स्टार्ट हो जाएगी, 20,000 पे हो जाएगी, ठीक है। 20,000 थोड़ा दूर रहेगा इसलिए इतना नहीं होगा। तो जब भी मार्केट 19,950 पे सेलिंग स्टार्ट करके मार्केट इस जगह पे आएगा, कॉल सेलर्स भागेंगे, ठीक है, या उसके पहले पुट सेलर्स आना स्टार्ट होंगे। That is the most important part, ठीक है। पहले पुट सेलर्स आएंगे, पुट सेलर्स आने के बाद फिर कॉल सेलर्स भागेंगे, तो मार्केट रैली करता है, ठीक है। तो हम लोगों को ऊपर के लेवल्स इस जगह पे आराम से दिख सकते हैं। This are the important point that we have to keep in mind.
और एक दूसरी चीज़ है कि देखो मार्केट कहीं ना कहीं सबसे अच्छा सिनारियो मार्केट गैप डाउन हो जाए, ठीक है, गैप डाउन ओपन हो जाए तो कहीं ना कहीं आप लोग देख सकते हो इस एरिया में मार्केट ने रेंज बनाई हुई है। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है तो फिर हम लोगों को और एक हैमर कैंडल या अच्छी खासी बुलिश कैंडल मिलती है तो फिर हम लोग यहाँ से लॉन्ग जा सकते हैं। Obviously we will wait for that कि कहाँ पे ओपन हो रहा है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि मार्केट यहाँ ओपन हो, नीचे की तरफ आए, लेकिन नीचे की तरफ आता है तो 19,968 के नीचे बहुत ज़्यादा स्कोप मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि बीच में ये लेवल्स आ रही है 932 की, तो मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ से सपोर्ट ले लेगा। नीचे वैसे टीएम लेवल नीचे की तरफ है, लेकिन इसके चांसेस कम हो गए कि नीचे की तरफ आएंगे। हम ट्रेड तो जरूर करेंगे यहाँ पे सेलिंग का अगर बेरिश मार्केट दिखता है, लेकिन यहाँ आने के बाद हम हमारा जो एसएल होगा ऊपर का वो इस जगह पे ट्रेल कर देंगे, ठीक है। तो अगर ये ऊपर आ भी जाए अनफॉर्चुनेटली तो हमें कोई लॉस ना हो और नीचे चला जाता है तो बहुत ही बेहतर है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बॉटम से मार्केट खुलता है और फिर ऊपर चला आता है तो वो अच्छा एक चांस होगा आप लोगों के लिए पोजीशन बनाने के लिए। अदरवाइज गैप अप खुलता है तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना चाहिए। गैप अप किस तरीके से हो रहा है, that is the again important point. अगर मार्केट बड़ा गैप अप कर देता है ट्वेंटी थाउजेंड सेवेंटी, सत्तर अस्सी पॉइंट के ऊपर गैप अप करता है और यहाँ पे हैमर कैंडल बनती है तो भैया बिंदास आप यहाँ पे बाय साइड जा सकते हो, मतलब बुलिश साइड जा सकते हो। फिर मार्केट कहीं ना कहीं ट्वेंटी थाउजेंड हंड्रेड को भी ब्रेकआउट कर देगा, फिर उसमें तो सारे जो कॉल सेलर्स है वो ट्रैप हो जाएंगे और फिर मार्केट रैली करेगा, पुट सेलिंग भी बढ़ेगी, कॉल सेलर्स भी निकलेंगे और फिर मार्केट रैली करने के लिए रेडी होगा। कि मैं यहाँ से बहुत बेरिश मार्केट को नहीं देख रहा हूँ क्योंकि यहाँ से कोई व्यू बनाना बहुत मुश्किल है। बट जो डेटा पॉइंट्स है, जिस तरीके से मैंने हम लोगों ने डिस्कशन किया डॉलर के बारे में, ठीक है, क्रूड के बारे में, ये रुपीज़ के बारे में, ये कहीं ना कहीं चीज़ें हम लोगों को थोड़ा सा फंडामेंटली मार्केट किस तरीके से मूव हो सकता है समझाने की कोशिश करता है। But there is no doubt कि हमारा जो मार्केट है, इंडियन मार्केट, वो काफ़ी स्ट्रांग है। आज किसी का मुझे मैसेज आया, अब मार्केट ने ऑल टाइम हाई लगा लिया, क्या सर मैं जो मेरे बीज है निफ्टी बीज उनको बुक कर लूँ कि जो भी है मुझे एटीन थाउजेंड या नाइन थाउजेंड नाइनटीन थाउजेंड के आसपास बाय किए थे, या मैंने जो स्टॉक्स बाय किए थे उसमें अच्छा पोर्टफोलियो में प्रॉफिट है। देखो आपको सबसे पहले ये चीज़ डिफाइन करनी पड़ेगी कि आपने जो पोर्टफोलियो बनाया है वो किस लिए बनाया है। देखो friends, to be very frank, अगर आपका पोर्टफोलियो लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म का मतलब दो साल पाँच साल बिल्कुल नहीं होता, as per the my definition long term obviously आपको ten years fifteen years twenty years के लिए आप सोच रहे हो। देखो आज के डेट में भले ही आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लोगे और मार्केट यहाँ से तीन चार सौ पॉइंट क्रैश हो जाएगा, आप खुश हो जाओगे, लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट इज आप इसको हमेशा नहीं कर सकते। आप एक बार कर लोगे, आप में कॉन्फिडेंस आएगा, आप हमेशा ये करने जाओगे। I am just telling you, आप दस में से दो बार सही हो गया, आठ बार यहाँ पे आप फेल होने वाले हो, क्योंकि मार्केट को कोई टाइम नहीं कर सकता। तो सिंपल सी चीज़ है, अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो मार्केट ऑल टाइम हाई जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, शायद यहाँ से मार्केट ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड चला जाए और आप यहाँ पे पोजीशन बुक कर लो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है ना, आपने बॉटम की तरफ बाय किया हुआ है, मार्केट नीचे आ रहा है, तो that will be considered as an opportunity कि आप वहाँ पे फिर से एंट्री करो। तो छोटा छोटा हमेशा इन्वेस्टमेंट जो करना है वो एस I P form में करना है। बहुत सारे मैसेजेस मुझे आते हैं कि सर मेरे पास आ, मतलब मुझे मेरे पास एक लाख रुपए है, दो महीने के लिए बता दो क्या करना है। कुछ नहीं कर सकते भाई, एक दो लाख रुपए दो चार छः महीने आठ महीने एक साल के लिए कोई व्यू नहीं होता है, किसी को नहीं पता कौन सा स्टॉक भागने वाला है। क्वेश्चन को करेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। मार्केट किस तरीके से रन करता है, आप चार्ट को देख रहे हो, आप डेली टाइम फ्रेम का चार्ट खोलो, आप देखो किस तरीके से निफ्टी 2008 से बढ़ा हुआ है, ठीक है, कौन से स्टॉक किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं, वीकली चार्ट देखो, मंथली चार्ट देखो, each and everything will be clear. आपको टाइम देना पड़ेगा स्क्रीन के सामने, होमवर्क करना पड़ेगा, किसी को पूछने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन आप फंडामेंटली रॉन्ग आंसर मतलब रॉन्ग क्वेश्चन मत पूछो, ठीक है, वो गलत हो जाता है। अगर आपको मतलब सिंपल है, आपके पास एक लाख रुपए है तो आप एक सेफ इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं निफ्टी बेस्ड बैंक बेस्ड उसमें पार्क करो आपके पैसे, ठीक है। किस तरीके से कर सकते हो भैया, चार पार्ट्स में डिवाइड करो, ट्वेंटी फाइव के इन्वेस्ट करो, जब भी अपॉर्चुनिटी नीचे मिलेगी थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट करते जाओ, थोड़ा ऊपर जाता है तो थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट करो, उससे क्या होगा आपका एवरेज में चलते जाएगा। ऐसा नहीं होता है कि मेरे पास दो लाख रुपए पाँच लाख रुपए डाल दिया, मेरे को नहीं देखना है दस साल, इस तरीके से कभी नहीं करना चाहिए। अगर आपके पास एक इनफ अमाउंट है दो लाख रुपए की, आपको इन्वेस्ट करना है तो डाइवर्सिफाई करो, स्टॉक को नहीं देख सकते तो सीधा बीस बैंक बेस बाय कर लो। And again one important thing कि उसके बाद में आपको एसआईपी में ऐड करना है। अगर आप दो लाख रुपए लगा के आपको लगता है कि भाई इन्वेस्टमेंट में मैं दो करोड़ बना लूंगा तो शायद ही हो पाएगा कभी, ठीक है। टेन परसेंट बारह परसेंट का आपको मतलब रिटर्न मिलने वाला है, सी ए जी आर के बारे में बात करोगे ओवर द टेन मतलब ओवर द ईयर. कहीं ना कहीं ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि you have to add money in the form of S I P. तो मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर लास्ट टाइम आपने मेरा इंटरव्यू देखा होगा तो I just told one statement, इंसान और मार्केट हमेशा ऊपर ही जाता है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। इसलिए अभी लास्ट टाइम तो हम पूरे वीक में बुलिश थे, कोई दिक्कत की बात ही नहीं थी, हम लोग ऑलमोस्ट नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से कंटिन्यू बुलिश था। कल मैं थोड़ा सा सोच रहा था एंड ऑब्वियसली ऐसे डेज पे हम लोग ऑप्शन सेलिंग करेंगे थोड़ा समझ के तो पैसा बन जाएगा आराम से। अभी कल भी देखने वाली चीज़ है कि क्या मार्केट में होता है। अगेन इंपॉर्टेंट थिंग कि अगर इन्वेस्टर हो तो बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग होते हैं कि जैसे मेरे पास पाँच लाख है पूरे के पूरे डाल देंगे, मार्केट नीचे आ जाएगा छह सौ पॉइंट, फिर तकलीफ में आ जाते हैं। नहीं भैया, पहले ही मत लगाओ इतना सारा, ठीक है। These are the all important point that I just want to discuss with you about the market, about the investment. आपको इन्वेस्टमेंट के ऊपर और वीडियो चाहिए, कौन सा म्यूचुअल फंड होता है, कौन सा स्टॉक किस तरीके से डाइवर्सिफिकेशन करना चाहिए, मेरा क्या एनालिसिस होता है, कौन सा स्टॉक मैं पसंद करता हूँ, किस तरीके से चार्ट देखने चाहिए। फंडामेंटली मतलब आपको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर सकता, बट टेक्निकली मैं चार्ट को किस तरीके से देखता हूँ, क्या चीज़ें समझ में आती है, वो सारा बताऊंगा मैं आप लोगों को। अगर आपकी इच्छा हो तो you can write down in the comment section की इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट टाइप कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो, ठीक है फ्रेंड्स। आज के लिए इतना ही। आपको होपफुली वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, नई चीज़ें पता चली होगी। एंड ऑब्वियसली अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिली, कोई वैल्यू एडिशन हुई होगी ना, तो फ्रेंड्स एक लाइक मार देना, वीडियो को शेयर कर देना।
अगर इस तरीके से हमारे व्यूअर्स बढ़ते हैं, वीडियोस को देखते हैं, तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है। बाय द वे, मैं कल आपको बताना का भूल गया कि आपने बहुत सारे मैसेज किए मेरे बर्थडे के, 9 सितंबर को बर्थडे था, बहुत लोगों ने विश किया, तो आप सभी लोगों को धन्यवाद। वैसे मैंने Telegram पे बोल दिया था, इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपको मतलब इस तरीके से थैंक यू बोलना चाहिए। तो thank you all of you all, जितने भी लोग हैं ट्रेड मास्टर ग्रुप के, आप सभी के वजह से मैं यहाँ पे हूँ। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. And friends again मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।